नमा संस्कृताय मित्रों मैं टीवी स्टार क्लासे से आसे इस्तिवारी एक बार पुना है आप सभे लोगों का शहर्दय श्वागत करता हूँ साथियों आज हम आपके सामने संस्कृत का जो है हम से क्यों आपके समक्ष रख रहे हैं चलिए आज हम इसके बारे में अध्यन करते हैं तो आपके सामने स्वर बर्थम हम पत्यांस के आपके जीए का गद्यांस का कुछ जो है भाग जो है आपके सामने है यहां से आपको जो है क्या करना है कि आपको प्रस्ण को निकालना है तो यहां पर प्रस्ण निर्देश दिया गया है कि अधो लिखित प्रस्णों में एक से पांच तक के उत्तर निम्न गद्यांस के आधार पर आपको देना है समझ गे न तो चलिए देखते हैं गद्यांस क् अनीक ब्रिक्ष हैं और अध्यापक कह छात्रा चे पादपान रोपयांती अध्यापक और छात्र सभी लोग मिलकर क्या कर रहे हैं पादपान मतलब पौधों को रोपयांती मतलब रोप रहे हैं यानि उनको लगा रहे हैं जमीन में और आगे हैं छात्रा पादपम सिंचनती छात्र जो है क्या कर रहे हैं पौधों को सीच रहे हैं छात्रा स्यामपटे लिखती छात्र जो है क्या कर रहे हैं स्यामपट पर लेकन कौसल का भी कास कर रहे हैं मतलब लिख रहे हैं और आगे हैं परिचारक घासं निवार के निवा निकाल रहा है और आगे है छात्र अपसिष्ट वस्तोनी छात्र गर्ण जितने भी हैं अपसिष्ट वस्तोन मतलब कुछ एक्स्ट्रा मतलब अलग से कुछ वस्तोई जो है जमीन पर पड़ी हुई थी उचित अस्थाने छिपती उसको जो है एक उचित अस्थान पर फेक रहे समझ गए न और आगे है बिद्यालय उर्जा बिद्युत अस्ति बिद्यालय परिशर में जो है सौर उर्जा बिद्युत जो है मौजूद है समझ गए न और बिद्यालय से परवेश स्वक्ष अस्ति बिद्यालय का परवेश जो की स्वक्ष है तो यह जो है आपका गद्यांस तो आप देखना है यहाँ पर आपको जवाब देना है एक एक प्रशन का तो यहाँ पर प्रशन संख्या 61 आप से कह रहा है परिचारक यानि मतलब आपका नौकर होता है जिक क्या काम कर रहा है घास निकाल रहा है घास को लगा रहा है या घास की निराई गुडाई कर रहा है या फिर घास को सजा रहा है तो परिचारक क्या काम कर रहा है तो परिचारक जो है अभी आपने उपर पढ़ा परिचारक घासम निवारयत परिचारक क्या कर रहा है घास को निकाल रहा है अर्थान परिचारक का अर्थ यहां पर नौकर से है निवार्य जो पद है यहाँ पर यह जो सब लिखा हुआ है यह जो है आपका प्रत्थम पुरुस एक वचन का है समझ गये न भी या तो यहाँ पर आपको इसका सही जबाब क्या होगा इसका जो है वो घास निकाल रहा है समझ गये न यह option सही होगा चलिए आगे बढ़ते हैं छात्रा किसे सींचती है वट को कुट्टे आम को पादपम या इन सभी को तो छात्रा पादपम को सींच रही है तो छात्रा पादपम सींच अन्ती जो कि आपने भी गद्ध्यांस में पढ़ा था चात्रा क्या करें यह पादपम को सींच रही है यहाँ पादपम सींच रही है और पादपम पद में नपुनसक लिंग वाचक है जो पादपम लिखा हुआ है अभी दिखा दें एक निट आपको यहाँ पर लिखा आना चात्रा पादपम सींच रही है यह पादपम पद में यह पादपम पद में यह पादपम पद में यह पाद पुनसक लिंग वाचक है और चात्रा पद यहाँ अकारांत इस्त्रिलिंग वाचक यह चात्रा में अकारांत इस्त्रिलिंग वाचक सब्द है समझ गए न और सिंचन ती आपकी क्लिया है क्लियर हो गई बात न भी या चलिए तो छात्रा किसे सिंचती है तो पाद को सिंचीती है क्लियर हो गई बात चलिए तिर्शक नंबर देखते हैं पौधे कौन-कौन से कौन-कौन रोपते हैं पौधों को कौन-कौन रोपते हैं केवल बालक, केवल सिख्षक, केवल बालिकाएं या सिख्षक और सभी छात्र तो जो प्रशना नुशार आपको बता दें कि पौधों को जो हैं सिख्षक और सभी छात्र मिलकर रुपाई करते हैं समझे गेने भी यहां गद्यांस जो आपका लिखा दुतिय पंक्ती जो अभी आपने पढ़ा गद्यांस की दुतिय पंक्ती इस प्रशन के उत्तर की पुष्टी जो है वहाँ से आपको मिल जाएगा इसके अतरिक्त में आपको बता दें कि अध्यापकर छात्रा चय पादपान रोपयती क्लियर हो गई बात ना जो कि आपका दुतिय पंक्ती में दिया हुआ है तो यहाँ पर D option सही हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं प्रशन संख्या 64 आपके सामने किसका परिवेश स्वक्ष है घर का बगीचे का बिद्याले का या परिचारत या नौकर का तो इसका सही जवाब क्या होगा अब आप इसको बताएंगे तो आपको हम बता दें कि बिद्याले असे परिवेश स्वक्ष है अस्ति समझ गए ना तो यहाँ पर D option बिल्कुल सही होगा तो आपके एक्जाम में ऐसे ही आपके गद्यांस या पद्यांस जो भी दिया जाएगा ऐसे ही आपको प्रशनों का आंसर देना होगा तो इसलिए इस वीडियो को अंतर देखिएगा भी या ठीक ना एक एक चीज़ पर हम आपसे चर्चा करेंगे चलिए देखते हैं तो इसका सही दवाब 64 का क्या होगा विद्याले का जो है परवेश स्वक्ष है विद्याले स्य परवेश स्वक्ष अस्ति अर्थार्थ विद्याले का परवेश स्वक्ष है यहाँ परवेश से क्या अर्थ लगाते हैं आप वातावरण से समझ गए ना और विद्यालेयस से में आपका शुबंत पद है तथा इसमें सस्थी विभक्ति का प्रियोग किया गया है समझ गए ना सस्थी विभक्ति का प्रियोग है जिसे आपका बालका से बालका यो बालका ना ये सस्थी विवक्ति का हमने एक बचन, दुई बचन, बाव बचन का बताया उसी तरह आपका इसका क्या होगा विद्याले से ये आपका सस्थी विवक्ति एक बचन होगा समझ गए नब या चलिए आगे बढ़ते हैं हम प्रशन संख्या 65 है आपका इस संपूर गद्यांस का उचित सीरसक क्या होगा इस संपूर गद्यांस का उचित सीरसक क्या होगा बिद्या होगी, सदाचार होगा, आचरण होगा या बिद्याले परिवेश होगा तो उपरियुक्त गद्यान्स का उचित सिर्षक बिद्याले परिवेस ही होगा जो कि आपने अभी पढ़ा जो कि समझत काम जो है आपके बिद्याले के परिशर में ही हो रहे है छात्र हैं, सिक्षक हैं और पौदे हैं, नौकर भी है तो इस सब बिद्याले परिशर में जो है अपना ये सब काम कर रहे हैं इसलिए बिद्याले परिवेसी इसका सही जवाब होगा समझ गए ने भाईया चलिए आगे बढ़ते हैं हम प्रशन संख्या चाचट है आपके सामने इसका सही जवाब दीजिएगा महा भारत में कितने पर्व हैं अब आपके इहां से प्रशन स्रिंख्या स्टार्ट हो गई है इसका सही जवाब दीजिएगा महा भारत में कितने पर्व हैं महा भारत में आपके कुल 18 पर्व हैं बिलकुल सही जवाब D ओप्सन होगा और आपको इसका ब्याख्यान बता दें कि यो है महा भारत जो की बेद ब्यास जी ने इसको लिखा है और इसमें कुल 18 पर्व मौजूद है और इसमें प्रमुक पर्व को हम आपको बता दें जैसे आपका एक है सभा पर्व है एक आपका बन पर्व है और एक बिराट पर्व है और शांती पर्व है और एक आपका भीस्म पर्व है ऐसे कई पर्व है एक आपका इस्तरी पर्व है समझ गए न तो ऐसे ऐसे कुछ जो है पर्व हैं जो कि 18 पर्वों में महाभारत आपका बटा हुआ है समझ गए ना चलिए प्रस्ण संख्या 66 को हम देख लेते हैं पाकह में प्रत्य है पाकह में प्रत्य है तो इसमें आपका एक को प्रत्य है अक्त प्रत्य है रावूल प्रत्य और घाई प्रत्य तो पाकेह में आपका कौन सा प्रत्य होगा तो प्रसन संख्या संशट का आपका जवाब क्या होगा तो पाकेह में आपका ये इसका सही जवाब क्या होगा तो इसका सही जवाब D option होगा घाई प्रत्य होता है तो चली इसके ब्याख्या क हम बता दें आपसे कि भाव के अर्थ में जो है घई प्रत्य होगा समझ रहे हैं वो कैसे होगा उसको बता दे घई में आपका ओसेज बचता है अता पाकष शब्द में घई प्रत्य होता है समझ गये न क्लियर हो गई बात न और अक्टे प्रत्य की हम बात कर दें आपसे तो अक्ति प्रत्य भूत काल में होते हैं अक्ति प्रत्य ये वाला ये जो है में साब भूत काल में होते हैं अक्ति प्रत्य में आपका क्या सेज बसता है तो कीवल ता सेज बसता है समझ गये ने बाईया जैसे आपका अध्यापका हो गया तो अध्यापका में आपका जो है ये आपके प्रत्य लगा हुआ है क्लियर हो गई बादन बाईया चलिए आगे बढ़ते हैं प्रस्न संख्या 68 है आपके सामने कुरुवाण में प्रत्य है कुरवाण हमें प्रत्य है, सानज प्रत्य है, सत्र प्रत्य है, आन प्रत्य है और अन प्रत्य है तो अन सट में आपका क्या होगा तो आपको बता दें कि कुरवाण में ये उप्षन बिल्कुल सही होगा कुरवाण में सानच प्रत्य है अब वो कैसे उसको बता दे कि सानच प्रत्य जो होता है आपका ये आत्मने पदी जो धात्वे होती है उनमें लट लकार की अस्थान पर सानच प्रत्य जोड़ दिया जाता है तो सानच प्रत्य का जो है आनसेज बचता है समझ रहे हैं ना सानच में आनसेज बचता है जिसे आगे का ये जो सा है इसका लोप हो जाएगा और फिर सा में जो आ लगा हुआ वो आ और और न और फिर जब चा का जो है आपका क्या होगा लोप हो जाएगा तो आन सेज बचता है समझ गए न तो जैसे आपका कुर्वाण हो गया कुर्वाण में आपका क्या हुआ सानज प्रत्य हुआ कुर्वाण वाण आ रहा है नहीं डा कुर्वाण आन तो वहाँ पे ध्यान से समझ येगा कुर्वान में देखिए वाँ पे जो आ की मांत्रा लगी होई है वो आ हो गया और इधर जो ड़ा है ये ड़ा जो ना में परवर्तित हो जाता है तो जो है आन प्रत्य देखिए इसमें सीधा सीधा इसमें जुड़ा होगा कुर्वान में देखिए आप बोलिए देखिए उसमें आन प्रत्या आ रहा है कि नहीं उसी साफसे समें सानस प्रत्या हो जाएगा कुर्वान में क्लियर होगी बात नभी या चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगला प्रस्न आपके सामने है इसका सही जवाब दीजिए प्रस्न संख्या 69 है एक नट छोटा कर दें इसको अब बताईए इसका सही जवाब दीजिएगा हरी हर गुरुवा हरी हर गुरुवा में समास होगा इसमें आपका सही जवाब क्या होगा पटापट बताईए तो हरी हर गुरुवा में आपका द्वंद समास होगा सी ओप्सन बिल्कुल सही है आप आप सही जवाब इसका दे रहे हैं इसमें आपका हरी हर गुरुवा में द्वंद समास होगा कैसे होगा तो आपको बता दे आदि आपने प्लेश में जाकर समासों का वीडियो देखा होगा तो वहाँ पर हमने लिखवाया था आपसे उभय पदार्थ प्रधानों द्वंद है उभय पदार्थ प्रधानों द्वंद है यदि नहीं पढ़ा हो तो नोट कर लीजिए उभय पदार्थ प्रधानों द्वंद है मतलब जहां पर दोनों पदों की प्रधानता हो जहां पर दोनों पदों की प्रधानता हो वहां पर क्या होगा आपका द्वंद समास होता है समझ गए ना अत हरी हर गुरुवय में द्वंद समास है इसमें बीच में आपका च जुड़ा रहता है समझ गए न हरी च, हरस च, गुरुव तो ये जो है आपका च जुड़ती जो है आपका दुन समास में परिवर्टित हो जाएगा क्लियर हो गई बाद न भी या चलिए आगे बढ़ते हैं हम बवरी का तो आप जानते ही है अन्य पदार्थ प्रधानों बवरी है जैसे आपका पीतांबर क्लियर हो गई बाद द्विक का आपको पता ही है चलिए आगे बढ़ते हैं प्रशन संख्या सत्तर ये प्रशन आपके सामने इसका जवाब पटापट दीजिए चिनोत में धातु कौन से लगी होई है चिन धातु है या चू धातु है या चन धातु है या ची धातु है तो प्रशन संख्या सत्तर का जवाब आप पटापट बताईए तो आपको बता दे कि आपने जो है चलिए हम इसका जवाब देते हैं चिनोत में आपका कौन से धातु है चिनोत में आपका ची धातु है ये आपका डी ओप्शन बिल्कुल सही है चिनोत में आपका चीधातु है मतलब इसका क्या होगा अर्थ चीधातु का अर्थ होगता है चुनना चीधातु का मतलब होता है चुनने से है समझ गए न तो चीधातु का अर्थ होता है चुनना चिनोत में आपका चीधातु का रूप जुड़ा हुआ है समझ गे न? तो चिनोत में आपका चीधातु जुड़ा हुआ है तो आज यहीं पर इसका हम समापन करते हैं वीडियो का तो आज का सेशन आपको कैसा लगा? अपना विचार हमें जरूर दिजेगा फिर मिलते हैं अगले भाग में अगले प्रशन स्रिंक लाओं के साथ आप से पुना मुलाकात करेंगे आप सब लोग अपना ख्यार लखिए जहांबे रहें मस्त रहें टेक केर जै हिंत जै भारत नमो नमा